सीधा रुख करूंगी सृष्टि का। सृष्टि
जी बिल्कुल, जिस तरीके से सवाल लगातार यहाँ, चाहे विपक्ष की बात करें, Mamata Banerjee की बात करें या रामगोपाल यादव की बात करें, वो लगातार एक बार फिर से राम का अपमान करते हुए और राम भक्तों का अपमान करते हुए नजर आ रहे हैं। ये तमाम वो श्रद्धालु हैं जो देश के कोने कोने से यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। आप सबसे हम बात करना चाहेंगे, आप पहुंचे हुए हैं अयोध्या धाम, आपने दर्शन किया होगा, नहीं किया होगा तो आप दर्शन करेंगे, Ram Navami का दिन है। लेकिन जिस तरीके से समाजवादी पार्टी, रामगोपाल यादव कह रहे हैं कि राम जी किसी की बपौती नहीं है, किसी भारतीय जनता पार्टी का पेटेंट नहीं है, Mamata Banerjee दंगाई बता दे रही हैं राम भक्तों को, इस पर क्या कहेंगे?
मैडम, Mamata Banerjee को आना चाहिए नहीं, अगर वो कहते किसी की बपौती नहीं तो आप विरोध करते हैं राम का। ममता सोनिया गांधी कहते राम डस काल्पनिक, राम राम ये है काल्पनिक है, और आप राम की आलोचना करते हैं, आप बोलते हैं हिंदुत्व की बात करते हैं। ये सिर्फ वोट बैंक की उनकी राजनीति रह गई है, उनका कुछ नहीं। ये जब चुनाव होगा चार जून को जब रिजल्ट आएगा तो ही पता चल जाएगा, जब मोदी चार सौ पार सीट लाएंगे।
Mamata Banerjee पूरे उत्सव को ही बता दे रही कि दंगा हो जाएगा।
नहीं, कहाँ दंगा हो रहा है, है Mamata Banerjee को आके देखना चाहिए। है, जब पेटेंट नहीं तो Mamata Banerjee क्यों नहीं यहाँ आई राम के उत्सव में, क्यों नहीं भाग ली, पार्टिसिपेट की? हैं, जब राम सबके हैं तो सबको आना चाहिए, सबका सम्मान करना चाहिए राम का। हैं, तब तो जो है जातिवादी और धर्मवादी और उसमें राजनीति करने लगती हैं।
राम जी के लिए तो अखिलेश ने कुछ नहीं क्या किया, इतने दिनों उनकी सरकार रही, कोई किसी भी मामले में बता दें कि उन्होंने कुछ किया हो।
उन्होंने कुछ नहीं किया। भाजपा सरकार is the best सरकार।
आप लोग को क्या लगा कुछ कि दंगे जैसा माहौल हो जाएगा या कुछ जैसा Mamata Banerjee कह रही हैं?
नहीं नहीं, एकदम शांत माहौल है, अच्छा माहौल है, कुछ कोई प्रॉब्लम नहीं। मोदी जी का काम अच्छा चल रहा है सब, कोई प्रॉब्लम नहीं।
किसी हाल में दंगा हो ही नहीं सकता और उत्तर प्रदेश में योगी जी के रहते तो ये असंभव है। ये कुछ राजनीतिक हैं जो अपनी रोटियां सेकना चाह रहे हैं।
आज तो सृष्टि को आप यहाँ पर सुन रहे थे, मेरी सहयोगी को, जो यहाँ पर बता रही थी कि आखिर किस तरह से जो लोग वहां पर पहुंचे हुए हैं वो उस वक्त क्या कुछ कह रहे हैं। लेकिन आचार्य जी, राम भक्त राम भक्त जो वहां पर पहुंच रहे हैं, वो भीड़, वो दंगाई है क्या? क्योंकि ये कह रहा है विपक्ष कि भैया वो दंगाई हैं।
देखिए, आज सुंदर पर्व है, Ram Navami है, राम जन्मोत्सव है, तो सबसे पहले जय श्री राम, जय जय श्री राम। और आज इस सुंदर सौभाग्य के अवसर पर समस्त देशवासी जिस प्रकार से आनंद भाव से प्रफुल्लित होकर पाँच सौ साल पुराने उस जो कलंक था स्वाभिमान का जिस प्रकार से निर्माण होने की सुंदर वेला आई है, उसके लिए सबको बहुत बहुत शुभकामना। और जो आपका प्रश्न था कि राम वाले दंगाई हैं कि नहीं है, हमने देखा है दंगाई कौन थे। दंगाई वो थे जो निहत्थे राम भक्तों पर गोली चलवाते थे, दंगाई वो थे जिन्होंने राम भक्तों की हत्या करवाकर उनको सरयू के अंदर मिट्टी की बोरी बांध बांध कर, पत्थर के साथ बांध बांध कर तरवा दिया था। राम दंगाई वो थे जिन्होंने राम भक्त राम जय श्री राम कहने पर गोलियां चलवा दी थी और इस देश के अंदर क्या क्या नहीं हुआ। दंगाई वो थे जो आजादी के टाइम पर जो कार्य हो जाना चाहिए था जिन्होंने नहीं होने दिया। दंगाई वो थे जिन्होंने इस इतिहास को बदलने का काम किया। दंगाई वो थे जो का जो जो मन के काले थे, अंग्रेजों के जाने के बाद भी मन के काले अंग्रेज बनकर इस देश पर राज कर रहे थे और हमारा इतिहास बदलने का प्रयास कर रहे थे। वो कम्युनिस्ट जो थे इस देश के अंदर, जिन्होंने इसमें महिमा मंडन किया उन आतंकियों का, महिमा मंडन किया उन आतंकियों का, उन जो आक्रांता थे उनका महिमा मंडन प्रयास किया आक्रांताओं का।
हम्म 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 हाँ हम्म
उसके बाद और साथ साथ समझ लें, दंगाई वो थे कांग्रेसी जिन्होंने इस राम मंदिर पर ताला लगवाया।
हम्म ठीक है। अब जब आपने सीधा सीधा कहा है तो सबसे पहले चंद्रमोहन जी से ही मैं यहाँ पर एक रिएक्शन ले लेती हूँ। वो कह रहे हैं कि आप लोग हैं दंगाई तो,
आज के इस पावन अवसर के ऊपर जब भगवान राम जी की Ram Navami है, मैं देशवासियों को मुबारकबाद देता हूँ और जय श्री राम। देखिए आज फर्क क्या है, दंगाई कौन थे? जब राम जी के अनुयायी बन जाओ और फिर भी दंगाई ढूंढते रह जाओ और माथे पे तिलक लगाओ और भगवा ले लो और राजनीति करते रहो और घूम फिर के बिना कांग्रेस के रोटी हजम ना करो, तो आज के दंगाई देश में वो है जो देश की बुनियादी मुद्दों की बात नहीं करते और जब आते हैं कहीं खड़े होके वो आज भी धर्म के नाम की भी राजनीति करते हैं। आज किस बात की चर्चा होनी चाहिए? आज चर्चा होनी चाहिए दो हज़ार चौबीस की। दो हज़ार चौबीस में दो हज़ार चौदह दो हज़ार उन्नीस के बाद जिस जनता ने जिस सरकार को चुना और जिन नेताओं को चुना, उन्होंने जो भी करा अच्छा करा, मैं कह रहा हूं चलो अच्छा करा, लेकिन आपका विजन क्या है चौबीस के लिए? आज भी देश के उन लोगों को दंगाई कह देना, आज भी उन लोगों को देश के अंदर,
लेकिन आपका विजन क्या है? क्योंकि सर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है अखिलेश यादव की और राहुल गांधी की। राहुल गांधी ये कहते हैं कि पंद्रह बीस दिन पहले मुझे ऐसा लगता था कि सौ सीट एक सौ अस्सी सीट तो बीजेपी की आएगी, लेकिन पंद्रह बीस दिन बाद अब आज ये लग रहा है कि डेढ़ सौ भी नहीं आएगी। ये सर्वे आप बीजेपी के लिए ही करवाते हैं, अपने लिए भी करवाते हैं कि आपको कितनी आएगी? आपका क्या विजन है, आपका क्या विश्वास?
देखिए आप ये जवाब पूछे, अगर बीजेपी वाले पूछते तो मैं ये कह सकता था कि दर्द किस बात का हो रहा है।
अरे लेकिन राहुल जी कह रहे हैं,
मैं बोलता रहा हूँ तभी तो कह रहा हूँ मैं, बीजेपी वाला पूछता तो मैं कहता दर्द किस बात का हो रहा है, सच सुनना नामुमकिन लग रहा है तो अभी रिजल्ट आ जाएगा, पता चल जाएगा। क्योंकि देश के प्रधानमंत्री पॉपुलर, बीजेपी कहती है मैं पॉपुलर, और उसके बाद भी वोट किसकी मांगते हैं? भगवान राम की। अरे मोदी जी की अपने नाम से वोट कब मांगेंगे?
मुझे हिमानी जी लगता है कि जो आज सर्वे की बात हो रही है ना, ये नया नया सर्वे आया है, आजकल देश में कार्टून चलता था डोरेमोन, डोरेमोन, ये डोरेमोन सर्वे मुझे लगता है कि वो मन को
देश में कारोबार के नाम से वोट कब मांगेंगे? बेरोजगारी के नाम से कब वोट मांगेंगे? महंगाई के नाम पे कब वोट मांगेंगे?
कह रहे डोरेमोन सर्वे करवाया आप।
बहलाने के लिए डोरेमोन सर्वे लग रहा है मुझे। ये जो आज बदल बदल के जो सर्वे आ रहे हैं।
देखिए आने दीजिए आचार्य जी, आने दीजिए, समय आने दीजिए, कहीं आप ही कल को ये ना कहना कहने लग जाओ कि मैं भी कांग्रेसी हूं।
चलिए ठीक है, लेकिन आपने बताया नहीं कि आपकी कितनी आ रही है।
मैंने बहुत बदलते देखे हैं ऐसे पड़ाव।
ममता जी वो कह रहे हैं कि एक सौ अस्सी उनको पंद्रह बीस दिन पहले तक लगता था, लेकिन डेढ़ सौ भी नहीं आ पाएगी।
हिमानी जी, सबसे पहले आज पाँच सौ वर्षों के बाद एक ऐसी Ram Navami आई है जिसका हम सब लोग सदियों से इंतजार कर रहे थे। इसलिए आज तो राम प्रभु श्री राम की बात होगी, Ram Navami की भी बात होगी, चुनाव की बात तो लगातार हो रही है।
हम्म हम्म
और जहां तक Ram Navami का और रामलला का और उनके महत्व का और उनके नाम का प्रश्न है, तो संत शिरोमणि कबीरदास जी तो बहुत पहले इस दोहे के माध्यम से कह करके चले गए थे कि राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट, पाछे फिर पछताएगा प्राण जाही जब छूट।
हम्म हम्म
अब मैं क्या करूं अगर विपक्षियों को ये समझ ही नहीं आ रहा है?
हम्म
मैं क्या करूं उन लोगों का जो खुद को चुनावी हिंदू और सनातनी बता देते हैं, लेकिन उनको ये पता ही नहीं है कि आज जो सूर्य तिलक हुआ है वो साइंटिफिक है।
हम्म वो कह रहे हैं आप आस्था का, वो कह रहे हैं कि आप आस्था का इस्तेमाल करते हैं।
वो उसी पे मैं आ रही हूं कि वो साइंटिफिक है और उसके अलावा ये सनातन का एक बहुत अभिन्न अंग रहा है सूर्य तिलक।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
पहले भी कई हमारे मंदिरों के अंदर हुआ है।
हम्म
अब दुख की बात यह है कि जिन लोगों ने आस्था का दोहन किया है, जिनको आस्था यानी सनातन पर विश्वास नहीं है, जिनको सनातन की परिभाषा नहीं पता है, जो ये नहीं जानते कि सनातन धर्म भारतवर्ष की एक सभ्यता संस्कृति है, वो आज सनातन के और सभ्यता संस्कृति के दोहन की बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
और आपका जो मूल प्रश्न जो आपने मुझसे किया था वो ये, जो आजकल ये लोग अपना एक चुनावी समीकरण निकाल रहे हैं और बोल रहे हैं कि भाई हम डेढ़ सौ सीट्स पर सिमट जाएगी भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए, इसे कहते हैं मुंगेरी लाल के हसीन सपने खुली आंखों से दिन दहाड़े देखना।
हम्म हम्म हाँ। हाँ। मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं आप। क्विक रिएक्शन, फिर प्रोफेसर अखिल का रुख करूं।
देखिए, अगर मेरी बहन इतना कॉन्फिडेंट है, मैं आपके माध्यम से आपके शीर्ष नेतृत्व को चैलेंज देता हूं। अगर आप कॉन्फिडेंट है और भाजपा कॉन्फिडेंट है तो भाजपा की वो ललकार दो हज़ार चौदह वाली वापस आनी चाहिए देश के अंदर बेरोजगारी दूर करने की, वो ललकार वापस आनी चाहिए देश के अंदर महंगाई दूर करने के लिए, वो ललकार वापस आनी चाहिए महिलाओं के ओर पे होने वाले उन अत्याचारों की। कहां गई वो? वो तो झोले के अंदर चली गई और झोले वाला झोला उठा के जाने वाला है। और देश के अंदर चौबीस तक बेरोजगारी आसाम आसमान छू गई, महंगाई डैन रूप के डायनासोर बन गई और मोदी जी कह रहे हैं मुझे कुछ पता ही नहीं। मेरी बहन को खुद पता है कि दो हज़ार चौदह, उन्नीस और चौबीस में आज उनके घर के अंदर आटा कैसे आता है, आटा महंगा, तेल महंगा। जिस देश में कफन और शिक्षा महंगी हो और आप कहते हो कि हम विरोध करते हैं इस बात का, हम आपको मुद्दे पे लाना चाहते हैं।
मैं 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 उस